दोस्तो नमस्कार मेरे चैनल पे आप शबी के श्वागत है दोस्तो आज हम बहुत आसान तरीका से वाइट फिनेल बनाना सीखेंगे इसमें दोस्तो कुछ नहीं लगता है बस एस्टीयल जो है यह देखिए यह मेरा फेक्टरी में मैनुफेक्टरिंग हो रहा है यह एस्टीयल स्मार्ट ट्रांस्पॉर्मिंग लिक्विड इससे सब प्रोडक्ट बन जाता है जैसे की हैंडवास डीश वास ग्लास क्लीनर फ्लोर क्लीनर वाइट फिनेल फेस वास कार्वास सैंपू उसके बाद डैसबोट पॉलिस टायर पॉलिस कुछ भी शाइनिंग लिक्विड करना है तो वह भी आप कर सकते हैं 15-16 इससे बनता है ठीक है बस वाटार का रिशियो बदल के अब कुछ भी बना सकते हैं ठीक है तो आज हम क्या करेंगे वाइट फिनाइल बनाना सीखेंगे इसमें सेपरेशन भी इसमें भी नहीं आता है आगे हम लोग सीखेंगे तर्पिंटाइन ओयल से ठीक है आज हम सीखेंगे पाइन ओयल से ठीक है पाइन ओयल से भी आप इसे बना सकते हैं देखिए इसमें पाइन ओयल मैंने ले लिया है और थोड़ा सा ए इसको अच्छा से mix करना है एक है अगर आप है और अगर आप कॉंसेंट्रेंट बनाना चाहते हैं वाइट फिनेर कॉंसेंट तो है तो आच्छा से इसको mix कर लेना है कि यह फिनेल जो है बहुत गाड़ा भी होता है और इसका क्वालिटी बहुत अच्छा होता है तो अब इसमें पानी अट कर देंगे कि और मिक्स करते जाएंगे कर देखिए और यह फिरे इसमें बहुत ही वाइडनेस आ जाएगा वाइडनेस इसका कमाल का होता है ठीक है कमाल का वाइडनेस आता है इसमें और भी पानी आट कर देंगे इसमें सेपारेशन आने का कोई चांसे नहीं रहता है और फिनाइल भी बहुत अच्छा बनता है कमाल का फिनाइल बनता है वो भी उइदाउट सेपारेशन ठीक है देखिए वाइडनेश कमाल का है ठीक है फिनाइल बहुत बड़ी अक्वालिटी का बन चुका है सिर्फ एस टीएल और पाइन ओयल से ठीक है आपको और कुछ एट करने का ज़र्वद नहीं है आप चाहिए तो इसमें कालर और पर्फियूम में एट कर सकते हैं परफियूम फिनाइल बनाने के लिए लेकिन पार्फिम फिनाईल में प्रॉब्लम क्या होता है पाइनल जो है खुजबू थोड़ा खा लेता है ठीक है तो आप ऐसे ही इसको बने बॉटलिंग करके मार्केट में से लाउट कर सकते हैं अब ही फिनाईल बनाना दोस्तों बहुत ही आसान हो गया ठीक है और से सब कुछ बनता है एक ऐसा नाम कर दे हर काम तमाम ठीक है कुछ भी चीज आप इससे बना सकते हैं और यह सब टेस्टेड है 32 परसेंट जो पाइनल मार्केट में मिलता है उससे मैंने बनाए है ठीक है वा और हैंडवस बनाएंगे डीश बनाएंगे तो टांसपरेंट बनाएगा ही ठीक है बाद में एक के बाद एक वीडियो आ रहा है दोस्तों आपको अगर एस्टील चाहिए तो भी आप मुझसे संपर कर सकते हैं मैं एस्टील का सैंपल भीज रहा हूं आप सैंपल को वीडियो सेंपल मैं बेहा हैं ठीक है यह बनी है मैंने भीजा है कम से कम 40-50 करके सेंपल भीजиш हे आप अगर वीडियों स्प्री थैसे डीक कर सकते हैं ठीक है सेंपल पूंचकने कहीं के पाद आप इस्तेमाल करके उसके बाद मज़ से संपर कीजिए गा और यह मैं ठ्रांसपोर्ट में बेज़ू गा यह तो सुरू में यह कुरियर में जाएगा बाद में ठ्रांसपोर्ट टाइप का है, एक है HTL 150 और एक है normal HTL, जो आपका जो product है, उसको गाणा करने के लिए, composition को गाणा करने के लिए ये इस्तिमाल होगा, ठीक है, और HTL जो है मेरा, वो caustic free है, ठीक है, कोई harmful acid भी इसमें नहीं है, और caustic free है, totally caustic free, तो और इसका pH आपको maintain करने का भी नहीं पड़ेगा, pH हर वक्त 7 के नीचे ही आता है, 7 तक होता है, 7 के नीचे ही आता है, फिनेल का भी, इसका भी pH जो है, एकदम 7 के नीचे ही आएगा, ठीक है, फिर भी मैं इसका pH चेक करके आपको दिखा रहा हूँ, देखिए, देखिए, 7 से नीचे ही रहेगा, ठीक है, एकदम pH maintain करने का जुरुद भी नहीं पड़ेगा, ठीक है, आप hand wash बनाएंगे, कुछ भी product बनाएंगे, pH maintain करने का जुरुद नहीं है, और ये जो फिनेल बनेगा, इसमें separation नहीं आएगा, एकदम आख बंद करके भरोषा कर सकते हैं, इसे मैंने बनाया है, ठीक है, ये STL मेरा manufacturing है, आप चाहे तो मुझसे संपर्व कर सकते हैं, ठीक है, 15-16 आइटेम इसस बवाइ